दोस्तो बले ही Government of India ने Digital India और Making India Initiatives के जरिए देश को Digital बनाने का सपना देखा हो लेकिन वास्तव में इस अपना तभी पूरा हो सकता है जब सभी Industries खुद को Digital Platform पर लेकर आएंगी वैसे तो कुछ Industries के लिए बहुत आसान था खुद को digitally shift करना लेकिन कुछ Industries के लिए ये काम बहुत ही difficult था और उनी में से एक इंडस्ट्री थी hospitality इंडस्ट्री जिसे Digital Platform पर लाकर Oyo Rooms ने Digital India को प्रमोट करने का काम किया है और इसके लिए सबसे ज़्यादा जिम्मदार इंसान का नाम है रितेश अगरवाल जिनकी net worth 1.1 billion dollar से भी ज़्यादा है और आज की इस वीडियो में हम बिल्कुल इसी यंग entrepreneur की success story के बारे में जानने वाले हैं तो रितेश अगरवाल नामक इस Indian entrepreneur का जनम 16 November 1993 को ओडिशा के बिसम कठक में एक मारवाडी परिवार में हुआ था जिसके बाद ओडिशा के तितलागड में उनका बच्पन गुजरा रितेश ने अपनी पढ़ाई Sacred Heart School से पूरी करी जो रायगरोडिसा मिस्तत है अपनी intermediate की पढ़ाई पूरी करने के बाद रितेश ने St. John's Senior Secondary School से अपनी schooling complete करी और फिर आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने डेली के Indian School of Business and Finance में admission ले लिया लेकिन बाद में उन्होंने college छोड़ दिया क्योंकि अपनी जंदगी को लेकर उनके पास कुछ और plans थे वैसे तो रितेश अगरवाल पढ़ाई में ठीक ठाक थे लेकिन पढ़ाई के अलावा उन्हें business में भरपूर interest था और सिर्फ 13 साल की उम्र से ही उन्होंने sims बेशनी शुरू कर दी थी रितेश शोटी उम्र से ही Bill Gates, Steve Jobs और Mark Zuckerberg जैसे लोगों से बहुत प्रभावित थे दूस्तों Unacademy के बारे में तो आप जानते ही होंगे कि ये इंडिया का largest learning platform है जहां 6th class से लेकर IIT तक एक उसस अवेलिबल है लेकिन हम मैं आपको वो बात बताता हूँ जो आप नहीं जानते होंगे तो आने वाले दिनों में 23 जैनवरी, 29 जैनवरी, 6 फेबरी और 13 फेबरी को Unacademy class 7th से 12th, IIT Jee, Neat UG और Neat UG Droppers के लिए Unacademy Prodigy टेस्ट करवाने वाली है जिसमें आप All India लेवल पर compete करके Macbook, iPad, iPhone, Amazon Dot जैसे 10 करोड वर्थ exciting prices के साथ graduation या post graduation के लिए 20 लाग रुपे तक का college grant जीज सकते हैं ये test एक गंटे का होगा जो कि Hindi और English दोनों में होगा और test के बाद इंडिया के top teachers का बनाया हुआ detailed scorecard और video analysis आपको मिलेगा एक बात और अगर आपको लगता है कि इतने कम समय में तयारी कैसे होगी तो टेंशन न लो क्योंकि 15 जैनवरी से 30 मिनट्स के practice टेस्ट भी करवाने वाले हैं तो description में दिये गए prodigy registration link पे click करो मेरे code NBCH10 से register करके prodigy test की तयारी में लग जाओ इसके अलावा रितेश अगरवाल को घूमने का भी बहुत शौक था और इसलिए आगे चलकर वो देश के अलग-अलग जगाओ पर घूमने भी जाते थे वो कहते हैं ना कि traveling के experiences से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है तो अपने traveling के experience से ही रितेश ने एक बात notice करी कि traveling के दोरान लोगो को stay करने के लिए बहुत समस्याओं का सामना करना पड़ता है जैसे कभी उन्हें बहुत जादा पैसे दे कर भी बेकार सी जगा रहने को मिलती है और वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगो को कभी कम पैसों में भी बहुत अच्छी जगा मिल जाती है तो रितेश ने सोचा कि क्यों ना कुछ ऐसा startup शुरू किया जाए जिसके जरीए लोगो की जरूरत को पूरा किया जा सके और उन्हें बजट में एक अच्छा hotel room प्रवाइड करवाया जा सके बिल्कुल इसी सोच के साथ रितेश यगरवाल ने एक online booking community की शुरूआत करी और करीब 12 साल की उम्र में रितेश ने औरावल स्टेज प्राइवेट लिमिटेड की शुरूआत की और आवल एक ऐसा startup platform था जो हर जगा में मौजूद hotels की लस्ट बनाता था और लोग को budget के अनुसार वो rooms प्रवाइड करवाता था ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने 60,000 रुपे करटे करकर 2011 में और आवल की शुरुआग गुडगाओं में एक hotel से करी थी कुछ समय तक अपने startup के साथ काम करने के बाद रितेश ने उसमें कुछ बदलाव करने का निर्ना लिया और इन्ही बदलावों में से एक बदलाव ये भी था कि arrival stays का नाम बदल कर OYO rooms रख दिया जाए उसके बाद फिर उन्होंने अब उन सभी hotels के साथ partnership करने शुरू कर दी जिनकी location अच्छी हो और जिनने अपने revival के लिए किसी साहरे की जरुरत हो और इसके जरीए OYO ने अपनी खुद की जबरदस branding भी करी और क्योंकिन की services से customers इतने ज़ादा खुश थे तो समय के साथ और ज़ादा hotels इनके साथ जड़ने लगे और जैसे जैसे OYO के साथ hotels जड़ते गए वैसे वैसे OYO rooms की पहुँच लोकल एडियास के customers तक भी पहुँच गई और क्योंकि आराम दायक rooms प्रवाइड करवाने के अलावा यहां customers की हर तरह की facilities का खयाल रखा जाता है तो अब customers का इसके प्रती आकरश्चित होना बहुत लास्मी है customers को satisfy करने से related रितेश अगरवाल की शांदार अन्नीती को देखते हुए Lightspeed Venture Partners, DSG Consumer Partners, Sequoia Capitals और Greeno Capitals के दुआरा उन्हें millions of dollars की funding मिली जिसके बाद रितेश को और ज़्यादा काम करने का मौका मिला और उन्होंने अपने startup की पूरे देश में growth पर ध्यान दिया लेकिन इसी के साथ ही वो कई controversies के भी शिकार हुए उनके उपर fraud और cheating के के कई allegations लगाए गए साथ ही उन्हें बहुत बड़े fines भी देने पड़े वहीं दूसरी तरफ उनकी सफलता से प्रभावित होकर हुरून Richless 2020 के according उन्हें second youngest self-made billionaire in the world के रूप में present किया गया Oyo Rooms की शुरुआत गुडगाओं से करने के बाद रितेश अगरवाल ने इस company को पूरे देश में 4000 होटल के साथ 160 शहरों में launch किया और अभी भी ये संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और इसका इतना तेजी से grow कर पाने की सबसे बड़ी वज़ा ये है कि ये आम जनता की एक बहुत बड़ी problem को solve करती है और इसी वज़ा से word of mouth के जरीए ही इसकी इतनी publicity हुई कि ये आज इस मुकाम पर है और इसी वज़ा से OU Rooms का नाम आज इंडिया के top hospitality companies में भी शामिल है जो रितेश अगरवाल के hard work और innovation का ही नतीजा है अपने इस innovative idea की वज़ा से रितेश ने ना सिर्फ एक बहुत बड़ा startup खड़ा किया है बलकि आज के समय में वो नए entrepreneurs के लिए एक बहुत बड़ inspiration और motivation के source भी है और undoubtedly रितेश अगरवाल को future में बहुत आगे जाना है जिसके लिए हमारी तरफ से उन्हें best of luck तो दोस्तो यही ती कानी देते शकरवाल की अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिये गए prodigy registration link पे क्लिक करके मेरे code nbchtn से register करो और prodigy test में अपनी skills चेक करो और अगर आपके आसपास किसी को पढ़ाई में help चाहिए हो तो उसके साथ अनकाडमी को शेयर करना मत भोलिएगा धन्यवाद